आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं S W R complete pipe fitting किस तरह से की जाती है। यहाँ पे दोस्तों हमारा एक टॉयलेट का पाइप डाला हुआ है, देख सकते हैं यहाँ ये जो पाइप है ये हमारा टैंक में डला हुआ है, सेफ्टी टैंक में, और इसका कनेक्शन यहाँ पे हमें एक पीटर मुर्गे का कनेक्शन करना है दोस्तों। यहाँ पे हमारे शीट फिट होने वाले हैं और यहीं से इसी पाइप से एक कनेक्शन यहाँ पे ऊपर हमारा टॉयलेट बना हुआ है, तो यहाँ से इस पाइप को हमें ऊपर की ओर भी ले जाना है। तो यहाँ पे दोस्तों इसकी फिटिंग आज हम जीरो से सीखने वाले हैं और यहीं से दोस्तों हमें एक bathroom का पाइप भी चढ़ाना है। यहाँ पे पास में हमारा एक bathroom बना हुआ है इस तरफ, तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने bathroom के लिए pipe fitting पहले ही कर ली है। यहाँ पे हमने एक वाइट ही लगा के एक पी टाइप का कनेक्शन किया है bathroom के लिए। यहाँ पे हमारा bathroom आने वाला है और इसी पाइप से दोस्तों एक कनेक्शन हमारे यहाँ पे टॉयलेट के लिए में आने वाला है और यही से एक पाइप को हमें ऊपर की ओर ले जाना है। तो आज के वीडियो में आपको सही फिटिंग बताने वाले हैं दोस्तों। कई बार क्या होता है, हम डायरेक्ट गलत टी लगा देते हैं, गलत फिटिंग करते हैं, उससे क्या होता है दोस्तों, हम टॉयलेट में जब भी पानी डालते हैं तो हमारे टॉयलेट में जो हमारी शीट होती है वहाँ पे पानी भरा जाता है। तो आज के वीडियो में पूरी फिटिंग जीरो सीखने वाले कि सही फिटिंग किस तरह से की जाती है। तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों हमें टॉयलेट के लिए पीटे मुर्गे को फिट करना होता है। तो यहाँ पे हम इसकी नपती कर लेते हैं, पीछे की ओर हमने दस इंच जगह छोड़ी है दोस्तों। अब यहाँ पे हमारी दस इंच जगह छोड़ने के बाद अब इसके लिए हमें यहाँ पे इस पीटे मुर्गे का कनेक्शन वाई में करना होगा और इसी वाई से एक कनेक्शन हमें ऊपर की ओर ले जाना होगा। यहाँ पे हमें इसका कनेक्शन इस तरह करना है। तो यहाँ पे हमारा जो पाइप डला हुआ है दोस्तों, यहाँ पे इसमें बिल्कुल सॉकेट वगैरह नहीं है क्योंकि हमारे पास जो वाई टी है ये एस डब्ल्यू आर की टी है। तो यहाँ पे हमें इसका सॉकेट बनाना होगा इस टी को बिठाने के लिए। तो इस पाइप को दोस्तों क्या है, हमें यहाँ पे गर्म करना होगा। हम सॉकेट अगर लगाते हैं तो सॉकेट लगाने में हमें काफ़ी दिक्कत है, हमें लाइन काफ़ी बाहर जा रही है और उसमें दोस्तों लाइन का चोक होने का भी काफ़ी डर रहता है, क्योंकि यहाँ पे हम जो भी मटेरियल आते हैं तो हमारी सॉकेट होती है वहाँ पे हमारा धीरे धीरे मटेरियल जमता है। तो यहाँ पे हम दोस्तों इस तरह सॉकेट बना रहे हैं, हम ये सॉकेट बना रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे हमारा ज़मीन का काम है, ग्राउंड फ्लोर का काम है, तो यहाँ पे हमें इतनी रिस्क नहीं रहती लीकेजिंग की। तो यहाँ पे हम इस तरह सॉकेट बना के और आपको सॉकेट बिल्कुल इस तरह बनाना जैसे जो कंपनी के पाइप की आती है आपको सॉकेट उस तरह बनाना है, आपको पाइप को ज़्यादा नहीं जलाना है। आपको इस तरह पाइप को गर्म करने के बाद इसको अच्छे से इस तरह ढीला कर लेना और ढीला करने के बाद आपको इसको यहाँ पे शालवेल लगा के वाइट को अच्छे से फिट करना होगा। अब यहाँ पे दोस्तों हमारा जो टॉयलेट बना हुआ है तो पीटे मुर्गे को हमें ऐसा आपको इस तरह सेंटर में फिट करना होता है। तो यहाँ पे हमें इसकी चौड़ाई को देख लेना, हमारी टॉयलेट कितनी चौड़ी है, इसका आधा कर लेना है इस तरह से। हमारे टॉयलेट की जो भी आधी नपती आती है वहाँ पे हमें पीटर मुर्गे को इस तरह सेट कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों हमारा पीटर मुर्गा बिल्कुल सही से सेट हो चुका है और वाइट भी लग चुकी है। अब यहाँ से एक कनेक्शन हमें लाइन को बना के इस तरह ऊपर की ओर ले जाना होगा। तो यहाँ पे हमें एक हाफ शेड और एक एल्बो लगने वाली इस तरह से। तो यहाँ पे देख सकते हो कोने में जो दीवार है दोस्तों नौ इंच की दीवार नीचे की ओर, तो हम इस तरह फोड़ के इसको इस तरह बराबर कर लेते हैं पहले इस तरह से। अब यहाँ पे हमें जो दीवार में एल्बो लगने वाली है दोस्तों, आपको दीवार में इस तरह पूरी अंदर की ओर लगाना है। तो यहाँ पे दोस्तों हम देख सकते हैं किस तरह लाइन के बाद अगर आप इस तरह हमें एल्बो लगा के लाइन बनाते हैं तो हमारी जो लाइन है दोस्तों दीवार से काफ़ी दूर आ रही है। तो यहाँ पे हमें इस तरह हाफ शेड और एक एल्बो लगा के इस तरह लाइन को बनाना होगा। तो यहाँ पे हमें जितना भी बड़ा पाइप का टुकड़ा लगने वाला है दोस्तों आपको इस तरह कटिंग कर लेना है। कटिंग करने के बाद यहाँ पे दोस्तों हमारी जो pipe होती है उसमें सिर्फ एक ही सॉकेट होती है। तो यहाँ पे हमें इस तरह से हम जो एस डब्ल्यू आर की फिटिंग करते हैं तो वहाँ पे हमें सॉकेट की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो वहाँ पे इस तरह हम शॉल में लगा के इसको pipe को जला लेते हैं। आप दोस्तों कागज़ वगैरह जला के भी इस pipe को गर्म कर सकते हैं, मगर हम जो शॉल में लगा के इसको गर्म करते हैं तो इससे क्या होता है कि हमारा जो pipe है दोस्तों चारों तरफ से बिल्कुल एक तर, एक सरीका गर्म होगा, कहीं से कम ज़्यादा नहीं होगा, हमारी सॉकेट बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सॉकेट किस तरह बना रहे हैं। और यहाँ पे सॉकेट लगाने के बाद इस वाइट में बिठा के हम यहाँ पे जो एल्बो लगने वाली है उसकी भी नपती करना है। तो यहाँ पे हमें एल्बो में देख सकते हैं डायरेक्ट हाफ शेड को लगाते हैं तो लाइन जो हमारी दीवार से दूर आ रही है तो यहाँ पे हमें इसको पीछे की ओर लगाना होगा। तो यहाँ पे हमें जितना भी बड़ा pipe का टुकड़ा लगने वाला है दोस्तों आपको इस तरह कटिंग कर लेना है। और आपको एक चीज़ का भी काफ़ी ध्यान रखना है, यहाँ पे हम जो फिटिंग कर रहे हैं दोस्तों ज़मीन की कर रहे हैं, ग्राउंड फ्लोर की। अगर आप फर्स्ट फ्लोर की करें तो वहाँ पे आपको इस तरह pipe वगैरह को ज़्यादा नहीं जलाना है दोस्तों, आपको सॉकेट का ही यूज़ करना है। यहाँ पे हम जो नीचे यूज़ कर रहे हैं दोस्तों इससे क्या होता है, हमारी सॉकेट काफ़ी बच रही है और हमारी लाइन भी सही से बन रही है दोस्तों, और हमारे सॉकेट की भी काफ़ी बचत हो रही है। तो आपको इस चीज़ का भी काफ़ी ध्यान रखना हो जब भी आप इस तरह फिटिंग करें, एस डब्ल्यू आर फिटिंग करें, U P V C pipe fitting करें, bathroom pipe fitting करें, आप plumbing का कोई भी काम करें दोस्तों तो आपको सुलेशन लगाने का काफ़ी ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें जो मेन काम होता है वही सुलेशन का होता है दोस्तों। इस सुलेशन आपको सही से लगाना है ताकि हमारी लाइन कहीं से भी लीकेज ना हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारी टॉयलेट की लाइन बन चुकी है। यही सब pipe को हमें ऊपर की ओर लगा के यहाँ पे फिट कर लेना है। अब यहाँ से दोस्तों हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें एक bathroom का pipe भी लाना होगा। यहाँ पे हम इस पी ट्रैप मुर्गे में शीट को फिट कर, यहाँ पे हम जो शीट फिट करने वाले हैं इसका भी वीडियो बनाने वाले हैं कि यहाँ पे शीट को किस तरह फिट किया जाता है, किस तरह bathroom pipe fitting की जाती है। अगर आप इस तरह से plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब यहाँ पे देख सकते हैं हम लाइन को दोस्तों किस तरह बना रहे हैं। हमारी लाइन थोड़ी बाहर की ओर है, आठ दस इंच, तो वहाँ पर हम एक एल्बो और हाफ शीट को लगा रहे हैं। इस pipe को हमें यहाँ पे हमारा जो व्हाइट है ये bathroom में, उसमें आपको इस तरह बिठा देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारा pipe किस तरह बैठ रहा है। आप जब इस तरह pipe fitting करें तो सुलेशन लगाना काफ़ी ध्यान रखें। अब यहाँ पे हमें एक एल्बो और एक हाफ शीट लगा के लाइन को बनाना होगा इस तरह से, ताकि जो दोस्तों हमारी लाइन दीवार से बिल्कुल सही से चिपक सके। इससे क्या होगा दोस्तों, हम जो पिलर वगैरह कॉलम वगैरह का पिलर बनाते हैं, इस तरह हमें यहाँ पे एक पिलर बना देना है, जिसमें दोस्तों हमारे जो pipe है bathroom में बिल्कुल ढक जाएंगे, हमारे pipe बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। तो आप जो वो पिलर बनाए तो आपको pipe को बिल्कुल दीवार से चिपका के सही से चढ़ाना है दोस्तों, आपको pipe को दीवार से बिल्कुल भी दूर नहीं करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारी फिटिंग हो चुकी है। अब यहाँ से हमारे पी ट्रैप मुर्गे हमने किस तरह फिटिंग की, एक वाइट ही लगा के दोस्तों, एक हाफ शेड लगा के, एक एल्बो लगा के हम लाइन को ऊपर ले गए हम, और ऊपर एक टॉयलेट भी बनने वाला है। और यहाँ से ये bathroom का pipe है दोस्तों, bathroom का pipe हमने अलग से चढ़ा है ताकि हमें टॉयलेट के pipe में इसको कभी भी अटैच नहीं करना है, bathroom और टॉयलेट के pipe में। तो यही से हमारे pipe ऊपर की ओर आने वाले हैं। और यहाँ पे दोस्तों हमें नल का भी pipe ले आना है, यहाँ पे हमारी plumbing का काम भी होने वाला है, तब उसकी भी फिटिंग करना है। हमें bathroom का pipe भी इसके bathroom के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे एक नल का pipe को भी चढ़ाना है। तो यहाँ से हमारी ये फिटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पे हम शीट को फिट करना है, तो शीट का भी हम वीडियो बनाने वाले हैं कि आपको शीट को किस तरह फिट करना होता है दोस्तों। अब यहाँ से ऊपर की देख सकते हैं दोस्तों एक कॉलम दिख रहा है, तो कॉलम के हम जब सीधे pipe चढ़ाएंगे दोस्तों तो हमारी लाइन काफ़ी दूर आएगी।
तो यहाँ पे भी इस तरह दो हाफ़ सेट को लगा देना है दोस्तों। दो हाफ़ सेट हमारी टॉयलेट के pipe में और दो हाफ़ सेट हमारी bathroom के pipe में लगने वाली है दोस्तों। यहाँ पे टोटल हमारी चार हाफ़ सेट लगने वाली है। तो यहाँ पे हमें जितने बड़े बड़े pipe pipe का टुकड़ा लगने वाला है दोस्तों, इस तरह आपकी इसकी कटिंग करें। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, हमने Nal fitting भी कर चुकी है। अब यहाँ पे मैं जितने भी बड़ा pipe का टुकड़ा लगने वाला है, इसकी इस तरह से टेप से नपती कर लेना है। और जब भी इस तरह कॉलम वगैरह की फिटिंग करें तो आपको हाफ़ सेट लगा के ही लाइन को बनाना है। अब यहाँ पे जितने भी बड़े दोस्तों, यहाँ पे 104 इंच का pipe का टुकड़ा लगने वाला है। और यहाँ पे इस तरीके से दोस्तों हमें 101 इंच का pipe का टुकड़ा लगने वाला है। जितने भी बड़े pipe के टुकड़े लगने वाले हैं, आपको इस तरह इसकी नपती करके इसकी कटिंग कर लेना है दोस्तों। और आप इस तरह से और भी plumbing का काम सीखना चाहते हैं तो दोस्तों S W R pipe fitting सीखना चाहते हैं, Nal fitting सीखना चाहते हैं, toilet seat fitting का काम सीखना चाहते हैं या plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर आपको इस तरह से दोस्तों bathroom pipe fitting है, toilet seat fitting के सभी वीडियो मिलने वाले हैं। अब यहाँ पे दोस्तों ऊपर की ओर हम pipe को इस तरह डाल दें तो यहाँ पे हमने जो नीचे की ओर एल्बो को फिट किया है वहाँ पे इस दोनों पाइपों को हमें फिट कर लेना। और यहाँ पे दोस्तों हम जो ऊपर की ओर फिटिंग करने वाले हैं वहाँ पे हमें शीट को फिट करना है, टॉयलेट का फिट करना है दोस्तों। तो वहाँ पे आपको लाइन किस तरह बनाना होती है दोस्तों छत के लिए, फर्स्ट फ्लोर के लिए, उस पर भी हम वीडियो बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों हमारा pipe बिल्कुल सही से बैठ चुका है और यहाँ पे हाफ सेट लग के हमारी लाइन भी ऊपर जा चुकी है। अगर आप इस तरह से और भी plumbing की वीडियो देखना चाहते हैं, toilet seat fitting या plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।